इजराइल युद्ध ने मिडिल ईस्ट में टेंशन को बढ़ा दिया है। क्या युद्ध, यह युद्ध Iran और इजराइल के बीच में ही सिमट के रह जाएगा या ये आगे भी बढ़ेगा? इस युद्ध का दूरगामी परिणाम क्या होगा? क्या है जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर? आइए यहाँ देखते हैं। देखिए, यहाँ पे Iran है, यहाँ पे इजराइल है और इस इजराइल ने इस गाजा पट्टी को पाषाण युग में पहुंचा दिया है। और आपको ये अच्छे तरीके से मालूम होगा कि इजराइल जो है अपने दुश्मनों को सपने में भी नहीं छोड़ता, उनको ढूंढ के मारता है। तो अब क्या होगा? Iran ने तो ये आरोप लगा दिया कि दमास्कस में उसके वाणिज्यिक दूतावास पे इजराइल ने ही हमला किया था, उसके रिटेलिएशन के लिए हमने इजराइल पे हमला किया। ये छोटी सी बात है, अगर इजराइल हमें रिटेलिएट करेगा तो उसे बहुत बड़ा नुकसान ढूंढना पड़ेगा। तो क्या परमाणु युद्ध होगा? तो मेरा स्पष्ट मानना है कि न्यूक्लियर डिटरेंट थियरी यही कहती है कि परमाणु युद्ध हाथी के दिखावे के सिर्फ दांत होते हैं, उनका इस्तेमाल रियल में नहीं होता, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि अगर न्यूक्लियर वारफेयर हुआ, वार हुआ तो फिर उसका असर क्या होगा। आइए अब अच्छे तरीके से जानते हैं कि Iran और इजराइल युद्ध पे किसका ज़्यादा असर पड़ेगा, किसके ऊपर बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ेगा। Iran में अगर महंगाई को देखें तो महंगाई चरम स्तर पे पहुंच गया है, जो कि thirty three point one percent पे है, जबकि यहाँ इजराइल में ओनली four point one three percentile है, अर्थात दस गुना से ज़्यादा Iran में महंगाई बढ़ चुकी है। दूसरी बात, Iran में बेरोजगारी 11 परसेंट है तो इसराइल में 3.5 परसेंट है। अर्थव्यवस्था की बात करें तो Iran की कुल जीडीपी 413.5 बिलियन डॉलर की है, तो Iran की 525 बिलियन डॉलर की है। तो हर मामले में इसराइल Iran से आगे है। और दूसरी बात यह है कि इसराइल की जो टेक्नोलॉजी है वो चारों तरफ मुस्लिम देशों से घिरा हुआ है, लेकिन आज तक इसराइल को किसी ने डिफीट नहीं कर पाया, जबकि सारे मुस्लिम देशों की मंशा यही है कि किसी तरीके से इसराइल को नेस्तनाबूद कर दिया जाए। तो अब देखिए पक्ष क्या बनता है। पक्ष ये कि एक तरीके से ये माना जाता है कि इसराइल जो है अमेरिका का 51 स्टेट है। अमेरिका किसी भी हाल में इजराइल यानी जूइस को छोड़ नहीं सकता, क्योंकि अमेरिका के पूरे इकोनॉमी पे जूइस का कब्जा है, यहूदियों का कब्जा है, हर बड़े प्रतिष्ठान में यहूदी हैं। तो अमेरिका मजबूरी ही सही या दोस्ती निभाने के चक्कर में हमेशा इजराइल का साथ देगा। जब अमेरिका इजराइल का साथ देगा तो नाटो देश भी इजराइल का साथ देंगे। और सॉरी Iran के जो दुश्मन देश हैं, जैसे Iran शिया देश है, सऊदी अरबिया सुन्नी देश है, कभी वो वो साइलेंट हो जाएगा। और जॉर्डन जॉर्डन और जॉर्डन को तो आपने देखा होगा कि Iran के कितने मिसाइलों को उसने आसमान में ही ध्वस्त कर दिया। फिलहाल एयर डोम सिस्टम जो इसराइल के पास है उसने Iran के कितने मिसाइलों को नेस्तनाबूद कर दिया। लेकिन जहां बड़ी बात यह है कि क्या वास्तव में यह युद्ध मिडिल ईस्ट में ही लड़ा जाएगा या सिर्फ यह एक बहाना है, निशाना कुछ और है। जी हां दोस्तों, अगला बैटल ग्राउंड बनेगा चीन सागर और यह युद्ध लड़ा जाएगा जापान से, और ये युद्ध नाटो देश अमेरिका और जापान मिलके अब चीन के ऊपर अटैक करेंगे। अब आपको जान के आश्चर्य होगा कि चीन इस समय दुनिया के दूसरे नंबर की इकॉनमी बना हुआ है 17.3 ट्रिलियन डॉलर की, और अमेरिका का 20 ट्रिलियन डॉलर, अर्थात चीन बहुत ज्यादा पीछे नहीं है। अब जरा ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर पे देखिए कि ये चीन सागर है और ये जापान है, ये चाइना है, और यहाँ पे अमेरिका का एयर बेस है, नेवल बेस है, यहाँ पे उनकी मिलिट्री भी है। यहाँ से उनके ऊपर अटैक करना बेहद आसान होगा। चीन जिस तरीके से छोटे दोस्तों देशों को कर्ज ट्रैप में, जिसको लोन ट्रैप कहते हैं, फंसाता चला जा रहा है, उनको लोन देता है और फिर इतना ज़्यादा दे देता है कि छोटे देश उसको चुका नहीं पाते और उसके गिरफ्त में चले जाते हैं और वो वहाँ पे अपना मिलिट्री बेस बना लेता है। अमेरिका ये नहीं चाहेगा कि कोई भी ऐसा सुपर पावर, सुपर पावर हो जो अमेरिका को टक्कर दे सके। 70-80 के दशक में रसिया हुआ करता था जो कि अमेरिका को आ, हमेशा टक्कर देता था, दूसरी महाशक्ति मानी जाती थी, और चीन अपने को दूसरी महाशक्ति के रूप में यहाँ प्रोजेक्ट कर रहा है जो कि अमेरिका को बर्दाश्त नहीं है। तो अगर ये नया बैटल ग्राउंड खुलता है जो चीन के पास होगा, चीन के ऊपर अटैक होगा, तो उसमें भारत की क्या भूमिका होगी? निश्चित रूप से भारत भी एक बड़े तेज से डेवलपिंग कंट्री के ऊपर तेजी के साथ उभर रहा है और दुनिया जानती है कि भारत गुटनिरपेक्षता की नीति को अपनाता है, वो युद्ध में, वार में विश्वास नहीं करता, जहां तक होता है वो बच के साइलेंट होकर निकल जाता है। और अमेरिका और चाइना दोनों को, दोनों की जो मिलिट्री है उनको जमीन पर लड़ने की आदत नहीं है। जमीन पे अफगानिस्तान में आपने देखा होगा, इराक में आपने देखा होगा, वियतनाम के युद्ध में आपने देखा होगा, वहां अमेरिका को मुंह की खानी पड़ी थी। तो क्या चीन में उतरेगा अमेरिका? बिल्कुल नहीं उतरेगा। जो भी युद्ध होगा, पीले सागर, पीत सागर, जिसको आ, चीन सागर ही बोलते हैं, अमेरिका, चाइना और जापान के बीच में ये युद्ध वहां से लड़ा जाएगा।